हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी 27 फरवरी को हो जाए तैयार। फ्रेंड्स, 27 फरवरी को आपका विज्ञान का पेपर होने वाला है, जिसमें ये प्रश्न आपके पेपर में छपेगा, 100% छपेगा। इस प्रश्न को आप ध्यान से देखें और समझें। देखिए, यहाँ पे हम विद्युत से अर्थात सर्किट से जो संबंधित प्रश्न है आपको हल करके बताएंगे कि सर्किट वाले सवाल को किस प्रकार से हल किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने ये सवाल है कि दिए गए वैद्युत परिपथ में ज्ञात कीजिए। आपको क्या ज्ञात करना है? ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध, परिपथ में प्रवाहित धारा, ए और बी के बीच विभवांतर, और चौथा प्रश्न है कि तीन ओम के प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर आपको हल करना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए आपके सामने ये सर्किट बनाया है। इसी सर्किट में पहला प्रश्न है कि ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। देखिए ए और बी के बीच क्या ज्ञात करना है फ्रेंड्स? तुल्य प्रतिरोध। तो फ्रेंड्स देखिए इस सर्किट को आप जब ध्यान से सिर्फ इतना को देखेंगे तो ये क्या है आपका इस प्रकार से सर्किट बनेगा। कैसे? देखिए यह ऐसे बनेगा, यह सर्किट ऐसे बन जाएगा। ठीक है, पहले इसका तुल्य प्रतिरोध निकाल के आप सभी को बताते हैं कि इसका तुल्य प्रतिरोध कैसे निकलेगा। देखिए ये ए पॉइंट है और ये क्या है, बी पॉइंट। यहाँ पे दो ओम है और यहाँ पे दो ओम है, यहाँ पे भी दो है और यहाँ पे दो ओम है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स अब इसको आप जब ध्यान से देखेंगे तो ये क्या है आपका सीरीज में है। ये जो दो ओम दो ओम है किसमें है, सीरीज में है। तो यहाँ पे इसका जब निकालेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे लिखते हैं हल, और देखिए इसको हल कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे लिखिए दो ओम कामा दो ओम क्या है, सीरीज में, माने सीरीज में है। ठीक है, और ये दो ओम दो ओम देखिए ये क्या है आपका सीरीज में है, ऐसे लिख लेंगे। लिखने के बाद देखिए सीरीज का फार्मूला क्या होता है, सीरीज प्रतिरोध का। देखिए R equal to R one plus R two, यहाँ आर वन दो है तो दो ले लीजिए, प्लस are to का मान दो है तो दो ले लीजिए, कितना हो जाएगा दो दो चार ओम हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार जब इसको देखेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे चार ओम हो जाएगा। इसी प्रकार इसका निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए आर बराबर क्या हो जाएगा, इसको जोड़ दीजिए, दो प्लस दो कितना हो जाएगा, दो दो चार ओम। ठीक है, यानी कि देखिए जब इस दो ओम को जोड़े सीरीज में तो चार ओम आया है, इसको सीरीज में जोड़े हैं तो चार ओम। अब देखिए अगला सर्किट आपका बन जाएगा कैसे, देखिए आपका सर्किट बनेगा ये, इस तरह सर्किट बना लीजिएगा। देखिए और यहाँ पे ए पॉइंट लिखिए और ये बी पॉइंट, इसलिए कि ए बी के बीच में ही ज्ञात करना है। देखिए इन दोनों को जोड़ें तो कितना आया है, चार ओम आया है, इसको जोड़ें तो कितना आया है, चार ओम आया है। और फ्रेंड्स देखिए इस दोनों प्रतिरोध को देखेंगे तब किसमें, ये पैरेलल में यानी समांतर में। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चार ओम तथा चार ओम क्या है, समांतर में है, तो इसमें है समांतर, ठीक, समांतर में है। जब समांतर में होता है प्रतिरोध तो इसका फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, चलिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको। One upon R equal to one upon R one plus one upon R two. चलिए यहाँ पे मान रखते हैं, वन आर वन का मान कितना ले लेंगे चार, plus one upon R two का मान कितना लेंगे चार। अब देखिए आधार बराबर तो क्या करेंगे, एक एक दो हो जाएगा, सॉरी दोस्तों हर बराबर रहता है तो अंश को जोड़ दिया जाता है, तो एक एक दो हो जाएगा और चार यहाँ पे लिख लेंगे। देखिए दो एक दो, दो दूना के चार कितना हो जाएगा, एक बटा के दो। तो यहाँ पे वन अपन आर का मान कितना आया फ्रेंड्स, एक बटा के दो। यहाँ आर का मान इसको ऊपर ले जाएंगे तो आर बराबर कितना हो जाएगा, ये दो ऊपर जाएगा दो ओम आ जाएगा, ठीक है। जो ये दो ओम आया है आपका, यही आपका पहला आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे प्रश्न पूछा गया था कि ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में तुल्य प्रतिरोध, यानी इसके और इसके बीच में तुल्य प्रतिरोध कितना आया है, तो पहला के आंसर आपका आ गया दो ओम। देखिए इसको लिखेंगे पहले, यहाँ यहाँ पे लिखेंगे पहला और इसका लिखेंगे ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध रोध कितना आया है, दो ओम हो गया। यही पहला का आंसर हो जाएगा। चलिए अब तो ये तुल्य प्रतिरोध, अब देखिए अगला सवाल क्या पूछा है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं कि परिपथ में प्रवाहित धारा पूछा है आपको। परिपथ में प्रवाहित धारा का मतलब आई का मान पूछा है, तो आई का मान कैसे निकालेंगे, तो देखिए इसका तुल्य प्रतिरोध कितना आया, दो आया है। अब देखिए सर्किट बनाएंगे तो कैसा सर्किट आपका बन के तैयार होगा, चलिए यहाँ पे दिखाते हैं आपका सर्किट बन के तैयार होगा। देखिए फ्रेंड्स, देखिए आपका सर्किट इस प्रकार से हो जाएगा। ये तीन ओम पहले था, यहाँ ए और बी के बीच में जो आया था दो ओम, तो ये दो ओम हो गया। अब इसमें देखिए कि जब इसमें आपके परिपथ में प्रवाहित धारा ज्ञात करना है, दूसरा वाला नंबर का प्रवाहित धारा, देखिए प्रवाहित धारा ज्ञात करना आई का मान, तब इसको कैसे लगाएंगे, पहले इसका टोटल रेजिस्टेंस ज्ञात कर लेंगे। देखिए तो टोटल रेजिस्टेंस आर बराबर क्या हो जाएगा, तीन ओम दो ओम जोड़ देंगे, तीन प्लस दो कितना हो जाएगा आपका पाँच ओम, ठीक। इसमें धारा ज्ञात करना है तो आई बराबर फार्मूला क्या होता है, वी बटा के आर होता है। यहाँ वी का मान कितना है, दस वोल्ट है, दस रखेंगे, और आर का मान कितना आया फ्रेंड्स, यहाँ पाँच है तो पाँच रखेंगे, ठीक है। देखिए पाँच के पाँच, पाँच दूना के दस, दो एम्पियर आ जाएगा, ठीक है। ये कितना आएगा, देखिए एम्पियर के ऐसे दिखाते हैं फ्रेंड्स। एक बात ध्यान दीजिएगा, आपको जो ये मात्रक होता है मात्रक लिखना जरूरी होता है। तो यहाँ पे धारा कितना आ गया फ्रेंड्स, दो एम्पियर आया, और ये इसका यही जवाब होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ दूसरे के आंसर हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स तीसरा नंबर का जो आपसे पूछ रहा है, तीसरा नंबर का क्या पूछ रहा है लिख देते हैं यहाँ पे। आपका तीसरा नंबर का पूछ रहा था, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिख दिए हैं कि ए व बी के बीच विभवांतर, यानी इसके और इसके बीच में विभवांतर। देखिए इसको कैसे दिखाएंगे, विभवांतर को बी से दिखाते हैं, यहाँ पे लिखेंगे ए बी, यानी कि ए और बी के बीच में विभवांतर। देखिए भी इक्वल टू क्या फार्मूला होता है, I R होता है। यहाँ आई का मान देखिए फ्रेंड्स, ये इस आई का मान कितना आया है, दो आया है।
गुणे आर का मान, यानी जिसके बीच में आपको बताना है उसी का आर का मान लेना है। ए और बी के बीच में बताना है तो ए और बी के बीच में कितना है, दो है, तो यहाँ पे दो लेंगे और इसका गुणा करें दो दुना के चार, और विभवांतर का मात्रा क्या होता है, वोल्ट, तो वोल्ट आप लिख दीजिएगा। यानी आपका आंसर आ जाएगा क्या कि ए और बी के बीच में विभवांतर क्या हो जाएगा, चार वोल्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें देखिए आपका चौथा नंबर का पूछा था कि तीन ओम के प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर पूछा है। देखिए फ्रेंड्स आपको कहाँ पे विभवांतर बताना है, तीन ओम में बताना है। यहाँ पे आपका विभवांतर कितना होगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ सर्किट को जब देखेंगे तो ये आपका सीरीज में है, यानी कि जो धारा यहाँ पे आएगा यही धारा क्या आ जाएगा, यही धारा आपका तीन ओम में भी जाएगा। ठीक है, धारा आपका सीरीज में क्या होता है, समान होता है। तो जो यहाँ पे आई का मान आया वही आई का मान यहाँ पे होगा। तो देखिए फ्रेंड्स आपका तीन ओम के बीच विभवांतर, तब अभी बताएं विभवांतर का फार्मूला क्या होता है, आई इक्वल टू आर होता है। यहाँ फ्रेंड्स आई का मान कितना है, आई का मान दो है तो दो लेंगे। अब किस में बताना है फ्रेंड्स, तो आपको बताना है तीन ओम में। यहाँ पे आर का मान कितना लेंगे, तीन लेंगे और यहाँ पे गुणा कर दें, तीन दुना के छः, और इसका मात्रा क्या होता है, वोल्ट, तो वोल्ट लिख देंगे। यानी इसका सही जवाब क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, छः वोल्ट होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये देखिए आप किस प्रकार से ये निकालेंगे सवाल। तो फ्रेंड्स सर्किट वाले सवाल को इस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप हल किया जाता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।